Good morning friends, once again Satinder Taggar. और आज हम बात करेंगे कि एक सक्सेसफुल Entrepreneur बनने के लिए क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए, क्या-क्या क्वालिटीज होनी चाहिए। बहुत सारी क्वालिटीज होनी चाहिए दोस्तों। बहुत सारी क्वालिटीज हमें विदिन होती हैं और कुछ क्वालिटीज हमें इम्बाइब करनी पड़ती हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे सिर्फ एक क्वालिटी के बारे में, क्योंकि ये इतना बड़ा टॉपिक है कि एक टॉक में मैं इसे पूरा नहीं कर पाऊंगा। लेकिन आज हम बात करेंगे the foremost and the very important quality to become a successful entrepreneur, and that is none other than but to become a good and a big dreamer. हमें सपने लेने वाला इंसान बनना चाहिए। जिन लोगों के सपने होते हैं वही लोग मेहनत करते हैं। जिन लोगों का जिंदगी में कोई पर्पस होता है, अगर आप Entrepreneur बनना चाहते हैं और किसी पर्पस को लेकर अगर आप Entrepreneur बनते हो तो आपका पर्पस जरूर पूरा होगा और आप उस एंटरप्रेन्योरशिप में बहुत ज्यादा कामयाब भी होंगे। Because if you have a purpose you will always focus on the possibilities. क्या हो सकता है, क्या किया जा सकता है। और if you don't have any purpose then you will always focus on the limitations, you will always focus on, uh, excuses. तो हम जिंदगी में आगे नहीं बढ़ सकेंगे। वो पर्पस होना, वो डिजायर होनी, एक बर्निंग डिजायर होनी, एक ड्रीम होना बहुत जरूरी है। It is said that dreamers are the movers and the shakers of this world. ये दुनिया ड्रीमर्स नहीं बनाई हुई है दोस्तों। किसी ने सपना लिया था कि हम बढ़िया घरों में रहा करें, कंक्रीट और सीमेंट का घर होना चाहिए। पहले झुग्गियां हुआ करती थी, आज हम देखो कितने बढ़िया घरों में रहते हैं। किसी ने सपना लिया कि हम अपने शरीर के ऊपर पत्ते बांध के अपने शरीर को नहीं ढकेंगे, हमें कपास उगानी चाहिए, कपास से हमें धागा बनाना चाहिए, धागे से हमें कपड़े बनाने चाहिए। आज हम कितने सुंदर सुंदर वस्त्र पहन के बाहर निकलते हैं दोस्तों। ये सब चीजें ड्रीमर्स, ड्रीमर्स के दिमाग में आई, एक ड्रीमर्स के एक उपज उनके दिमाग में आई और वो आज पनप गई दोस्तों। और हर वो बड़ी चीज जो आज हम देख रहे हैं, चाहे वो कंप्यूटर्स हैं, चाहे वो रॉकेट साइंस है, anything guys, it is only and only because someone has dreamt someday. किसी ने सपना लिया था इसीलिए वो आज पूरा हो सका दोस्तों। उसी प्रकार चाहे फेसबुक की बात करें, founder of, uh, Facebook Mark Zuckerberg की बात करते हैं, चाहे हम, uh, बात करें बिल गेट्स की जो कि, uh, फाउंडर हैं माइक्रोसॉफ्ट के, चाहे हम बात करें स्टीव जॉब्स की जो कि को फाउंडर हैं एप्पल कंप्यूटर्स के, हर इंसान ने आज सपना लिया कि वो अपने एक पर्टिकुलर क्षेत्र में आगे बढ़ना बढ़ेगा, एक Entrepreneur बनेगा और दुनिया की हेल्प करता हुआ खुद भी एक बहुत अच्छी जिंदगी को व्यतीत करेगा। और आज देखिए कि आप दोस्तों कि किस तरीके से लोग ये कामयाब हैं। तो सबसे पहला गुण और सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक अगर आप अपना कोई काम शुरू करना चाहते हैं तो होना चाहिए कि आप एक ड्रीमर होने चाहिए।
आप एक ऐसे इंसान होने चाहिए जिसकी बड़ी सोच हो। And I would like to recommend you here a book uh, written by David Schwartz. The book's name is uh, uh, Magic of Thinking Big. Hindi में भी उसका नाम है uh, बड़ी सोच का बड़ा जादू। ये किताब आपको एक बड़ी सोच पैदा करने में आपकी मदद करेगी दोस्तों। अगर बड़ी सोच होगी, बड़े सपने होंगे तो बड़ी प्राप्ति होगी। कहते हैं कि अगर आप बहुत बड़ा सपना लेने के लिए तैयार हैं तो you will have a guts to complete that dream. You will have a guts to accomplish that dream, to achieve their dream. And no guts, no glory, and no legend, no story, guys. It is very, very important to have a dream. Dream. आप भी बड़ा सोचिए। कहते हैं कि पता नहीं कितने लाख जूनों के बाद एक जून मिलती है, हमें इंसान के रूप में इस धरती पे आने का मौका मिला है, तो क्यों ना उस, इस लाइफ को हम जी के जाएं, ना कि एक काट के जाएं कीड़े मकोड़ों की तरह। और अगर लाइफ को जीना है तो you, you should have a dreams in your life. जिंदगी के अंदर कुछ ऐसी चीजें होनी चाहिए जो आपके एम्बिशन हो, जो आप चाहते हो कि जिंदगी में आप पूरा कर सकें, और आपको लग रहा है कि वो आज की तारीख में जॉब में पॉसिबिलिटी नहीं है, तो आप अपने अंदर गट्स पैदा कीजिए दोस्तों अपने ड्रीम्स को पूरा करने के लिए, और आप अपना काम शुरू कर सकते हैं। But the quality is dreamer, to be a dreamer. एक बड़ा सोचने वाला इंसान होना चाहिए। तो सबसे पहली क्वालिटी जो आज मैं आपको बताना चाहता था दोस्तों, वो ये है कि आप ड्रीम लेने वाले इंसान होने चाहिए। And you must think big. आप बड़ा सोचिए, अपने सपने लीजिए, अपने सपनों को राइट डाउन कीजिए, लिखिए किसी कागज पर कि आप अगले दो साल में कितनी दौलत चाहते हैं, आप कौन सी ड्राइव करना चाहते हैं, अगले पांच सालों में आप कैसे घर हैं, आपका कैसा लाइफस्टाइल होना चाहिए, आपका दिनचर्या कैसी होनी चाहिए, आप किस तरीके के वस्त्र धारण करेंगे, किस तरीके की गाड़ी ड्राइव करेंगे, किस तरीके की वेकेशंस होंगी, आप अपने बच्चों को लेकर किस तरीके के बारे में सोच रहे हैं कि उनका भविष्य कैसा होना चाहिए। आप अपने नियर्स एंड डियर्स और अपने चाहने वालों को, चाहे आपका स्पाउस है और चाहे आपके पेरेंट्स हैं और चाहे आपके बच्चे हैं, उनकी जिंदगी को लेकर आप क्या चाहते हैं कि उनकी जिंदगी कैसी हो अगले आने वाले सालों में, ये सब सोचिए, उसे कागज पे लिखिए and give a deadline. Now what I am talking, this is very very important to give a deadline to your dream. कौन सा सपना कब तक पूरा होना चाहिए, डेट डालिए अपने ड्रीम के आगे। कहते हैं जब ड्रीम के आगे डेट डल जाती है तो वो विश नहीं रह जाती, वो एक गोल बन जाता है, एक टारगेट बन जाता है। और आप अपने गोल्स टारगेट को तभी पूरा कर सकोगे अगर आप उसके सामने, अपने ड्रीम के सामने कोई ना कोई तारीख डालेंगे दोस्तों। जब आप अपने ड्रीम के आगे कोई तारीख डाल के और ड्रीम्स की पिक्चर्स भी चिपकाइए, क्योंकि हमारा सबकॉन्शियस माइंड है, ये पिक्चर्स को बड़ी जल्दी कैच करता है।
और इस तरीके से एक बहुत सुंदर सा ड्रीम चार्ट बनाइए अपना और ऐसी जगह पे चिपकाइए जहां सुबह उठते ही आपकी निगाह पड़े, आप उसको पढ़ सकते हैं, आप उसको लाउडली पढ़ सकते हैं, क्योंकि जाने दीजिए उसे अपने सबकॉन्शियस माइंड के अंदर। रिपीटेडली जब आप उसे पढ़ेंगे, आपका सबकॉन्शियस माइंड ये मानने को तैयार हो जाएगा कि ये सपना आपका पूरा हो सकता है and you will started work accordingly. आप उसी तरीके से काम करना शुरू करेंगे। This is the first success principle जो कि आपके अंदर एक क्वालिटी होनी चाहिए, एक कैरेक्टरिस्टिक होना चाहिए to be a success entrepreneur, and you all can do it. Thank you so much.
Well, the, the truth is, uh, I, I'm, I'm not really sure what happened.
If you came to groove, there's no reason to prove.